पिछले दो दिनों से रतलाम में लगातार बारिश का दौर जारी है, जिसके चलते एक बार फिर सिस्टम की पोल खुलती नजर आ रही है। दो दिन में लगभग साढ़े तीन इंच बारिश रतलाम जिले में दर्ज की जा चुकी है। ऐसे में दो भयानक तस्वीर सामने आई है। पहली तस्वीर रतलाम जिले के सिखेड़ी गाँव से, जहाँ स्कूल स्कूली बच्चे उफनती नदी पार करने को मजबूर हैं। वहीं नदी के ऊपर बने पुल में थोड़ी सी बारिश में ही घुटनों तक पानी भर जाता है, जहाँ एक महीने पहले ही गाँव में बाढ़ आने से एक प्रसूता की डिलीवरी घर में ही करानी पड़ी थी। बारिश के कारण राजगढ़ जिले के अंदर दोबारा मानसून जाते जाते लौट आया है और कहा जाए कि ये रोते रोते जा रहा है।